बीजेपी की कोशिश हारी 16 लोगसबा सीटों को जीत कर 80 के मिशन को किया जाए पूरा तो सपा ने भी ठान लिया 22 लोगसबा सीटों को जीत कर बीजेपी को 80 में से 80 सीटों पर दी जाए मार यूपी के वो 22 लोगसबा सीट जहां कभी नहीं जीती सपा क्या हाथ थामने से इस बार दोड़ेगी साइकल यूपी के 22 लोगसबा सीटों पर सापना के बाद से इस सपा ने जीतने का बहुत किया प्रियास लेकिन नहीं हो सकी काम्याब लोगसबा चुनाब में बीजेपी को चुनाथी देने के लिए यूपी में हारी हुई 16 लोगसबा सीटों पर ध्यान देना शुरू किया खिक उसी तरह सवाजबादी पार्टी ने यूपी में 22 लोगसबा सीटों को चिनहत जिया है यह 22 लोगसबा सीट ऐसी है जहाँ सपा एक बार भी नहीं जी थी यूपी में 22 ऐसी लोग सबा सीटे हैं यहां सपा ने कई प्रियोग किये लेकिन आज़ादी के बाद से अब तक सपा के साइकल नहीं चल पाई इस वार अखलेश के अगवाई में कोशिश है किसी तरह से इन सीटों पर जीत हासल की जाए एसे में आपके जहन में यह बात होगी यह 22 सीटे कौन सी हैं जिस पर सबाजबादी पार्टी अपने सापना काल से लेकर जीत हासल नहीं कर सकी हाला कि इस सपा के और से प्रियास बहुत किये गए लेकिन चाहा कर भी सपा इन 22 सीटों को भेद नहीं सकी ये बाई सीटे सपा के लिए अभेद बनी हुई हैं चलिए इन बाई सीटों के बारे में एक एक कर आपको बताते हैं पश्मी उपी की मेरट बागपत से लेकर पुर्वांचल की संतकभी नगर और कुशी नगर सीट शामिल है इसके अलावा गौतम बुद नगर, गाज़ेबाद, अलीगड, हातरस, मतुरा, फतेहपुर, सीकरी, पीली भी, दोहरहरा, बरेली, कानपुर, अगबरपुर, सुल्तानपुर, लकनाओ, अमबेटकर नगर, वारांसी, भदोई, श्रिवास्ती, बस्ती सीट शामिल है इन में से कई परी सीमन के बाद की है लोकसवा चुनामें 22 सीटों में से सूला पर सपाने अपने प्रत्याशी उता रहे हैं जबकि 6 सीटों पर सयोगी दल्के उमिदवार मैदान में है कानपुर, वारांसी, फतेहपुर, सीकरी, मतुरा और गाज़ेबाद सीट कई है लखनव सीट पर सपा ने कई प्रियोग किये लेकिन सफलता नहीं मिली फिल्माबीनिता सेलेक्टाय डॉक्टर पर पार्टी का दाउं काम नहीं आया इस बार पार्टी ने रवीदास महरूतरा को टिकर दिया है उनका मुकाबला बीजेपी प्रत्याशी राजनास सिंग से है इसके लावा कानपुर, बरेली, पीली भीद, धोरारा, सुल्तानपुर सीट पर भी साइक्ल पंक्चर रही 2019 लोकसबा चुनामे सपा को गाज़ेबाद में सबसे बड़ी हार का सामना करना पड़ा था या बीजेपी के जनरल वीके सिंग ने सपा के सुरेश सिंग को पांच लाग से जादा वोटों से शिकस दी थी इस बार यहां से गाज़ेबाद से कॉंग्रेस की डॉली शर्मा मेदान में हैं और बीजेपी के अतुल गर को चुनाम रड़ रहे हैं गौतम बुद्द नगर में बीजेपी के महिश शर्मा के मकाबले सपा ने महिंदर नागर को उतारा समाजवादी पार्टी ने प्रधान मत्री नरेंदर मूदी के संसेदेशेतर बारांसी से 2019 में शालिनी यादव को उतारा था सपा प्रत्याशी को नरेंदर मूदी से 4.79 लाख वोटों से शकस्त मिली थी